हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त नीरू शर्मा एक बार फिर से लेकर आई हूँ बहुत ही शानदार, लाजवाब टेस्ट में भरपूर और स्वास्थ्यवर्धक सब्जी।
इसको बनाना बहुत आसान है, लेकिन इसकी कुछ खास ट्रिक्स, खास बातें हैं जो मैं आपको बनाते बनाते बताती जाऊंगी, तो आप वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिए, कहीं से भी बिना स्किप किए हुए।
sprouts यानी कि bariya ki sabji बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर होती है, तो ज़रूर खाइए।
आपको ये पूरे दिन एनर्जी फुल रखती है।
तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैंने 200 ग्राम चना लिया है और 150 ग्राम मूंग ली है। हरे वाले मूंग आते हैं, वो वाले मूंग है और चना लिया है। इन सभी को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। आप भी इन सबको अच्छे से साफ़ करें, उसके बाद में ही यूज करें। वैसे तो आजकल मार्केट में साफ़ किए हुए ही मिलते हैं, लेकिन फिर भी एक बार आपको नज़रों से निकाल लेना चाहिए, क्योंकि इनमें छोटे-छोटे से कंकड़ पत्थर आते हैं, आपके दांत डैमेज हो सकते हैं। तो आपकी सेफ्टी के लिए आप इन्हें एक बार अपनी नज़रों से निकाल लीजिए, ताकि आपके मन में भी विश्वास हो जाए कि बिल्कुल सही है। आप इन दोनों को अच्छे से धो लीजिए, उसके बाद में ओवरनाइट पानी में भिगो करके छोड़ दीजिए। जैसे ही सुबह हो जाए पानी को निकाल दीजिए और इस तरह से आप इसे दिन भर के लिए छोड़ दीजिए ताकि ये अंकुरित हो जाएंगे। और आप ज़्यादा अंकुरित लेना चाहते हैं, ज़्यादा अंकुरित सब्ज़ी बनाकर खाना चाहते हैं तो आप इसे रात भर के लिए भी छोड़ के रखें, मतलब कि पूरा दिन और पूरी रात आप इसे ऐसे ही छोड़ दें, या फिर सूती कपड़े में बांध करके छोड़ दें। सूती कपड़े में बांधने से क्या है, जल्दी और ज़्यादा अंकुरित होता है अनाज, क्योंकि उनमें थोड़ी सी गर्माहट हो जाती है इकट्ठे होने से। आपको कमजोरी या थकावट फील होती है तो आप रोज़ सुबह इस तरह का नाश्ता कीजिए। पानी को बॉईल कर लेंगे अच्छे से गैस पे और उसके बाद में अंकुरित जो दालें हैं उनको धो लेंगे और उसके बाद में आराम आराम से ऐड कर दीजिए पानी में, ताकि आपके छींटे ना लगे। आपको जलना नहीं है, आराम आराम से डालिए, बिना जल्दबाजी किए डालिए आप आराम से। आप इनको बॉईल करके भी खा सकते हैं, कच्चा भी खा सकते हैं और सब्जी बना करके भी खा सकते हैं। अभी अपन कलर के लिए ऐड कर देंगे हाफ चम्मच टर्मरिक पाउडर और दो छोटे चम्मच नमक की, यानी कि एक बड़ा चम्मच नमक। अब इनको अच्छे से मिलाइए ताकि नमक पूरे में इक्वल तरीके से मिक्स हो जाए और हल्दी पाउडर भी अच्छे से मिक्स हो जाए, कलर सभी में इक्वल तरीके से आए। ये देखिए बॉईल होना स्टार्ट हो चुकी है और झाग बनना स्टार्ट हो गया है। तो आप झागों को निकालना चाहते हैं तो निकाल दीजिए, ना निकालना चाहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और मैंने झाग निकाल दिए हैं ताकि अच्छा दिखे।
और इनको अच्छे से मिक्स करते रहिए, बीच बीच में हिलाते रहें ताकि पेंदे वगैरह के ना चिपके। देखिए कलर डालते ही कितना सुंदर कलर आया है इनमें। बॉईल होने के बाद में इनका कलर बिल्कुल भी फॉल्ट नहीं होगा, मैं आपको दिखा दूँगी। तो चलिए मसाले बनाने की तरफ अपन चलते हैं। चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और चार पांच छोटी छोटी हरी मिर्ची ली है। इन सभी का अपन मसाला तैयार करेंगे। आपके पास यदि हरी मिर्ची नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन टमाटर और प्याज तो चाहिए। सबसे पहले मिर्ची को बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। मिर्ची आपको वैसे भी खानी चाहिए। प्याज को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया है मैंने और टमाटर को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया है। आप इन सभी को ऐसे सिंपल भी छोंक सकते हैं और आप चाहें तो तीनों को अलग-अलग मिक्सर ग्राइंडर में पीस लीजिए और पेस्ट बना करके भी छोंक सकते हैं। मैं यहाँ पे सीधे ही डायरेक्ट यूज़ करूँगी। देखिए चना और मूंग अपनी बॉईल हो चुके हैं, अच्छे से 10 मिनट पका लिया है इनको, तो ये अच्छे से बॉईल हो चुकी है। कलर देखिए बिल्कुल भी फॉल्ट नहीं हुआ है, जैसे मैंने पहले ही आपको बता दिया था। बिल्कुल शानदार कलर इनमें बना हुआ है, बरकरार है। हल्दी पाउडर डालने का ये बेनिफिट होता है इसमें। तो चलिए गैस को बंद कर देते हैं और इन्हें पानी में ही रहने देते हैं। अपन यूज़ करेंगे उस समय इनको निकाल लेंगे। तो दूसरे गैस पे चढ़ा लिए मैंने कढ़ाई, और कढ़ाई को गर्म करने के बाद में इसी में कुकिंग ऑयल डाल देंगे। कुकिंग ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आप लेना चाहें। और इसको अच्छे से गर्म होने के बाद में आधा चम्मच जितना जीरा डाल देंगे। पहले थोड़ा सा जीरा डालकर देख लीजिए तेल गर्म हुआ है कि नहीं हुआ। जैसे तड़कना स्टार्ट हो तो पूरा जीरा डाल दीजिए आप और इसे तड़कने दीजिए। जैसे ये तड़क जाए उसके बाद में आपके पास कड़ी पत्ते हों तो कड़ी पत्ते डाल दीजिए, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और उसके बाद में डालिए प्याज बारीक चॉप किए हुए और इन्हें मिला लीजिए। आराम से मिलाए ताकि छींटे ना लगे। प्याज को आपको धो कर के लेना है, काटने के बाद में आप धो लीजिए और पानी अच्छे से निकाल लीजिए। उसके बाद में आप प्याज डालिए, उससे क्या है ना स्मेल नहीं आती और बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी इसमें बनाओगे तो। और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक आपको पकाना है, लेकिन गोल्डन ब्राउन होना जैसे ही स्टार्ट होगा उस समय आपको डाल देना है हरी मिर्ची, ताकि प्याज भी ना जले और हरी मिर्ची भी पक जाए और दोनों साथ साथ में अच्छे से पक जाएंगे, गोल्डन ब्राउन अच्छे से हो जाएंगे। उसके बाद में आपको टमाटर ऐड करना है। एक मिनट तक आपको पकाना है मिर्ची डालने के बाद, और आप इसे हिलाएं ताकि पेंदे के ना चिपकें। और देखिए गोल्डन ब्राउन अच्छे से कलर आ चुका है, दिख रहा होगा आप लोगों को।
अगर आप इनको अच्छे से नहीं पकाते हैं तो स्मेल देगा और मीठी मीठी सी सब्ज़ी लगेगी तो वो ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। तो आपको इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। उसके बाद में डाल दीजिए टमाटर चॉप किए हुए हैं और इन्हें भी आप मिला लीजिए और एक मिनट के लिए इन्हें भी पकने दीजिए ऐसे ही, ताकि ये हल्के हल्के फ्राई हो जाए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हल्का सा पानी ऐड कर सकते हैं, पर अभी नहीं, जब आप हल्दी मिर्ची डालो उस समय, ताकि हल्दी मिर्ची जले नहीं। ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया था। एक चम्मच मैंने डाली है हल्दी और एक चम्मच डाली है मैंने लाल मिर्ची पाउडर और इनको मिला लेना है। और इस समय आपको एक बात ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को धीमी रखनी है ताकि हल्दी मिर्ची जले नहीं और अच्छे से पके, इनका कलर भी अच्छा आए, टेस्ट भी अच्छा आए, खुशबू भी बनी रहे और शानदार सी सब्ज़ी बन करके रेडी हो। और हाँ, आजकल टमाटर बहुत ज़्यादा महंगे हो रहे हैं तो आप टमाटर ना लेना चाहें तो टमाटर को स्किप कर दीजिए, इसकी जगह आप लेमन ले सकते हैं। जैसे ही ये सारे मसाले पक जाएं उसके बाद में डालिए एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच नमक की, क्योंकि नमक अपन ने बॉईल किया है sprouts को, उसमें भी ऐड किया है, तो केवल इन मसालों की जितना ही आपको नमक ऐड करना है। अच्छे से आप मिलाइए, तेल ऊपर आ जाएगा पकते ही और अच्छी अच्छी खुशबू आ जाएगी। तब आपको समझना है कि हाँ भाई सब्जी बनने लायक हो चुका है मसाला। कहने का मतलब है कि मसाला पक जाएगा। उसके बाद में आपको डालना है स्प्राउट जो आपने बॉईल किए हैं पानी को निकाल करके, ताकि ये ठंडे ना हो और कड़क ना हो, इसलिए अपन ने पानी में रखा था इनको। पानी को निकाल दिया और उसके बाद में डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिक्स कीजिए और इसके बाद में दो मिनट तक आप इसे पकने दीजिए ताकि सारे मसाले इसमें समा जाए और बहुत अच्छी सी खुशबू और बहुत अच्छा सा टेस्ट बनके आए, ताकि खाने में सभी को बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे, डिलीशियस लगे। हमारे राजस्थान में तीज के दिन, राखी के दिन, त्यौहार के दिन स्पेशली sprouts की सब्ज़ी बनाई जाती है। तो आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए कोई सा भी फेस्टिवल। और पर ज़रूरी नहीं है कि फेस्टिवल के दिन ही खाया जाए, आप कभी भी बना करके खा सकते हैं। सावन के महीने में तो खासकर बनाई जाती है ये सब्ज़ी। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें क्योंकि ये बिल्कुल फ्री होता है। आप आगे कौन सी रेसिपी सीखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं ट्राई करूंगी आप लोगों की हेल्प करने की। Thank you so much पूरे वीडियो पे बने रहने के लिए। Please like.